नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ hare chane ka nimona. अगर आप इस तरीके से hare chane ka nimona बनाते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो आप एक बार इस तरीके से nimona बना करके ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके बताना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए nimona बनाना शुरू करते हैं। तो nimona बनाने के लिए यहाँ पर हमने एक कटोरी हरा चना ले लिया है और इसे दो से तीन बार साफ़ पानी से अच्छे से वॉश कर लिया है। और इसके साथ ही यहाँ पर हमने लिए हैं दो मीडियम साइज़ के आलू और इसे छिल करके इस तरीके से थोड़े मोटे मोटे टुकड़ों में हमने कट कर लिया और इसे भी हमने वॉश कर लिया है। और साथ में ऐड करने के लिए इस लेंगे दो टमाटर, दो प्याज और चार यहाँ हमने हरी मिर्च ली। हरी मिर्च आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग ऐड करें और आठ से दस लहसुन की कलियाँ और थोड़े से अदरक। तो सबसे पहले हम निमोने के लिए मसाले रेडी करेंगे। तो हमने एक मिक्सी का जार ले लिया और उसमें ऐड कर देंगे लहसुन की कलियाँ, अदरक और हरी मिर्च। और यहाँ हमें लाल मिर्च का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है। आप अगर ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं तो आप एक से दो हरी मिर्च और ऐड कर सकते हैं। और इन सभी के साथ प्याज को भी रफली चॉप करके ऐड कर देंगे। और इसके साथ ही इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून जीरा और वन टीस्पून धनिया पाउडर। और इन सभी को थोड़ा सा पानी डाल करके हम बारीक पेस्ट रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारा प्याज और मसालों का पेस्ट रेडी हो चुका है। तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। और इसके बाद इसी जार में हम चने को भी पीस लेंगे। तो जार हमारा छोटा है तो हम थोड़ा-थोड़ा करके चने को पीसेंगे और इसे पीसते समय हमें पानी का यूज़ नहीं करना और इसे हमें दरदरा ही पीसना है। आप चने को इतना ही पीसें जिससे कि थोड़े बहुत चने हमारे इसमें साबुत रह जाएं। तो अगर उस तरीके से आप चने को पीसते हैं तो आपका nimona बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो आप देख सकते हैं हमारा चना जो है बिल्कुल दरदरा है। तो चना भी हमारा पिस चुका है। इसके बाद टमाटर को भी हम कट कर लेते हैं।
तो आप टमाटर को इस तरीके से लंबाई में कट करें। तो यहाँ पर हमारी सारी चीज़ें रेडी हो चुकी है। तो चलिए अब nimona बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ हमने कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दिया था और इसमें हम ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच सरसों का तेल और तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। और जब तेल हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा तो सबसे पहले आलू को हम फ्राई कर लेंगे। आलू को लगातार चलाते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक हमें फ्राई करना है। यहाँ आलू हमारा अच्छे से फ्राई हो चुका है तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। आलू को फ्राई करने के बाद अब हम इसमें फ्राई करेंगे पीसे हुए चने। तो हमने कढ़ाई में पीसे हुए चने डाल दिए हैं और अब इसे लगातार चलाते हुए पूरा मॉइस्चर ख़त्म होने तक हमें भूनना है। nimona बनाते समय चने को अच्छे से भूनना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो आपका nimona का जो टेस्ट है बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा। तो इसे बिल्कुल भुरभुरा होने तक हमें भूनना है। आप देख सकते हैं चना हमारा अच्छे से भून चुका है तो इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर देते हैं और वापस हम कढ़ाई को गैस के ऊपर रख देंगे और इसमें ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। और तेल को अच्छे से पहले गर्म होने दें, उसके बाद ऐड करेंगे वन टीस्पून जीरा और इसके साथ ही इसमें ऐड करेंगे वन फोर्थ टीस्पून हींग और साथ में ऐड करेंगे दो लंबाई में कट की हुई हरी मिर्च। और इन सभी के चटकने के बाद हमने जो प्याज का पेस्ट रेडी करके रखा था वो इसमें ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से हमें भुनना है जिससे कि प्याज का जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। सारे मसाले अच्छे से भून चुके हैं तो अब इस स्टेज पे हम ऐड कर देंगे कटे हुए टमाटर और इसे मसालों के साथ हमें अच्छे से मिक्स करते हुए सॉफ्ट होने तक पकाना है। इस स्टेज पे हम इसमें ऐड कर देंगे स्वादानुसार नमक। नमक आप चने को भी ध्यान में रख के ऐड करें क्योंकि हमें उसकी ग्रेवी बनानी है तो थोड़ा सा नमक हम ज़्यादा ऐड करेंगे, या आप चाहें तो नमक बाद में भी ऐड कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है तो इस स्टेज पे हम फ्राई किए हुए आलू ऐड कर देंगे और इसे मसालों के साथ दो मिनट के लिए भून लेंगे। दो मिनट भूनने के बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे भुने हुए चने का पेस्ट।
और इसे मसालों के साथ हम अच्छे से मिक्स करेंगे। आप एक बार इस तरीके से हरे चने का nimona बनाकर ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके बताना ना भूलें कि मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी। अगर पसंद आए तो आप मेरे वीडियो को लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो उसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। यहाँ हमारा चना भी अच्छे से मिक्स हो चुका है तो इस स्टेज पे हम ऐड कर देंगे पानी और चने को अच्छे से मिक्स करेंगे जिससे कि इसकी जो गुठलियाँ हैं वो सारी ख़त्म हो जाएं। और अभी ये थोड़ी ज़्यादा थिक है तो थोड़ा सा पानी हम और ऐड करेंगे और इसमें आपको गरम मसाले वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है। ये nimona बिना गरम मसाले का ही बहुत ही टेस्टी लगता है। तो हमने यहाँ पर आधे गिलास के लगभग पानी और डाल दिया और इसमें एक उबाल आने देंगे। आप देख सकते हैं इसमें उबाल आना शुरू हो गया है तो इसे हम मीडियम फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए उबलने देंगे और हमारा nimona बन कर के रेडी हो जाएगा। यहाँ पर हमने आलू को चेक कर लिया, आलू बहुत ही अच्छे से पक चुकी है। तो आप इसे इस तरीके से चलाते हुए पाँच मिनट के लिए पकने दें। और इसे पकाते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं और हमारा nimona बन कर के रेडी हो चुका है। तो इस स्टेज पे हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इसे एक सर्विंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और आप चाहें तो इसे रोटी, पराठे या चावल के साथ सर्व कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में।